हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel crypto Fx information में। तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं बाइनेंस के न्यू लिस्टिंग कॉइन के बारे में। बाइनेंस आज दो कॉइन को लिस्ट करने वाला है, जिसमें एक AMP जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, दूसरा PLA। तो ये नोटिफिकेशन 7:30 को मिल चुकी है, अभी हो रही है 7:38, मतलब 8 मिनट यहाँ पे जा चुके हैं। अगर आपने 5 मिनट के प्रोसेस में इसे बाय किया होगा तो आप यहाँ पर अच्छे खासे प्रॉफिट में आ चुके होंगे। तो इसकी नोटिफिकेशन मैंने टेलीग्राम पे यहाँ पे दे दी है। अब हम यहाँ पर सिंपल समझते हैं कि ये कॉइन किस टाइप की है और आने वाले टाइम पे क्या वाकई में अच्छी खासी हाइप बना सकती है या नहीं। तो यहाँ पर हम देखेंगे Binance will list AMP and playdapp and will open trading for BTC, BNB, BUSD, USDT pairs में, इन सब की पेयर्स में ट्रेडिंग स्टार्ट होगी और साढ़े ग्यारह बजे इंडियन टाइम के हिसाब से आप यहाँ पर आज ट्रेडिंग कर पाओगे। तो फिलहाल यहाँ पे डिपॉजिट अभी ओपन है, तो अगर आपने किसी दूसरे एक्सचेंज से MEXC हो, Gate.io हो, Kucoin हो, इन सब में बाई करके रख लिया है तो आप यहाँ पर डिपॉजिट कर सकते हो और जब ये लिस्टिंग होगी तो उस समय भी आप सेल कर सकते हो, या फिर अगर आप प्रॉफिट में हो तो अभी भी आप यहाँ पर सेल कर सकते हो। तो बेसिकली AMP के बारे में बात करें तो ये एक पेमेंट नेटवर्क कंपनी है, मतलब जो कि पेमेंट सर्विस के लिए यूज होती है। और PLA के बारे में बात करें, प्ले डैप के बारे में बात करें तो आपको नाम से समझ में आ चुका होगा कि ये प्ले टू अर्न टोकन है, गेमिंग प्लेटफॉर्म है और गेमिंग NFT प्लेटफॉर्म की काफ़ी ज़्यादा अभी क्रेज यहाँ पे रही है। तो उस हिसाब से मुझे लगता है कि प्ले डैप जो है वो आने वाले टाइम पे काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगा। AMP से भी ज़्यादा स्पीड परफॉर्मेंस आपको प्ले डैप में आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ मैंने कॉइन मार्केट कैप को ओपन किया है। सबसे पहले हमने यहाँ पे PLA को सर्च किया है जो कि 43% का गेन पे है। अब हम यहाँ पे देखेंगे पहले इसके टैक्स में अगर आप देखो तो ये गेमिंग प्रोजेक्ट है, NFT प्रोजेक्ट है जो कि काफ़ी ज़्यादा क्रेज में रही है। और दूसरी अगर आप यहाँ पे तो मेटावर्स की भी टैग यहाँ पे लगी है। अब समझ सकते हो मेटावर्स गेमिंग NFT के क्या क्रेज फिलहाल हमें देखने को मिल रहा है। तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा फोकस आपको करने को बोलूँ तो प्ले डेप में मेरे हिसाब से करनी चाहिए। इसके प्राइस में आप नज़र रखना, क्योंकि हो सकता है कि आने वाले टाइम पे ये टोकन अगर आपको इसकी टीम वाकई में कुछ अच्छा वर्क करेगी तो ये टोकन आपको लगभग से लगभग 15-20 डॉलर में भी देखने को मिल जाए आने वाले टाइम पे, तो कोई बहुत बड़ी बात यहाँ पे नहीं होगी। कौन कौन से एक्सचेंज पे लिस्टेड है तो मार्केट्स में जाके अगर आप देखोगे तो कॉइन बेस में, Gate.io पे एंड MEXC में एंड Crypto.com में, पोलोनिक्स में, इन सभी एक्सचेंज पे लिस्टेड है। तो Gate.io हो, MEXC हो, इन सब में मैं जैसा कि आपको बताता हूँ मैक्सिमम कॉइन आपको देखने को मिलेंगे। तो अगर इन सब में अकाउंट बना है, नहीं बना है तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पे क्लिक करके बना सकते हो। और अगर बना है तो आप जैसे ही नोटिफिकेशन आपको मिलता है 5 मिनट के अंदर में आपको बाय करना है और ईजिली आपको होल्ड करना है। 20-25% का जैसे ही प्रॉफिट में आते हो या फिर जितने भी प्रॉफिट के साथ आप सेटिस्फाइड रहते हो आप वहाँ पर अपनी प्रॉफिट को बुक कर सकते हो।
अब हम यहाँ पर बात करें PLA के बारे में, इसकी थोड़ी सी फंडामेंटली अगर हम यहाँ पे देखें तो 30 डेज का लो एंड हाई या फिर 90 डेज का लो एंड हाई हाई देखोगे तो 3.68 है, मतलब अभी फिलहाल ये ऑल टाइम हाई पे चल रही है। लेकिन इसकी सर्कुलेटिंग सप्लाई आप यहाँ पे देखोगे, मैक्सिमम सप्लाई आप देखोगे तो 700 मिलियन का 700 मिलियन का सप्लाई है, जो कि काफ़ी कम है। और यहाँ पे इसकी अगर मार्केट कैप आप यहाँ पे देखोगे तो 845 मिलियन डॉलर का मार्केट कैप है। उस हिसाब से अगर अब हम यहाँ पे देखें तो चांसेस काफ़ी ज़्यादा है इस टोकन पे कि आने वाले टाइम पे ये काफ़ी अच्छा परफॉर्म यहाँ पे कर सकता है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि आप जो भी लाइव रेट चल रहे हो, जो भी अगर ये 100% का गेन हो चुका है, आपने इस टोकन पे बाय कर लिया, क्विक प्रॉफिट अगर आपको जनरेट करनी है तो मेरे ख्याल से आपको थोड़ा वेट करना चाहिए। हालांकि ये टोकन जैसा कि मुझे लग रहा है कि आने वाले टाइम पे बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकता है, तो तीन डॉलर तक में भी आप इसे अगर आपको मिलती है तो आप यहाँ पर इसे बाय कर सकते हो। अब हम बात करते हैं AMP के बारे में, तो ये फ़िलहाल 0.06 का प्राइस चल रहा है, जो कि 32% का गेनिंग हमें यहाँ पर शो हो रही है। और जैसा कि मैंने यहाँ पर आपको बताया, ये बेसिकली पेमेंट सर्विस के लिए यहाँ पे यूज हो रही है। मार्केट अगर आप देखो कौन कौन से एक्सचेंज पे ये लिस्टेड है, तो कॉइन बेस में है, बाइनेंस डॉट यू एस में ऑलरेडी लिस्टेड है, Gate.io पे ये लिस्टेड है, यूनिस्वैप में ये लिस्टेड एंड जेपे वगैरह में भी आपको मिल जाएगी। तो इन सभी एक्सचेंज पे ये यहाँ पर लिस्टेड है। अब यहाँ पर अगर इसकी मार्केट कैप आप देखोगे तो 2 बिलियन का डॉलर का मार्केट कैप है, तो मार्केट कैप ऑलरेडी यहाँ पे ज़्यादा बड़ा बन चुका है। बट अभी भी ये परफॉर्म कर सकती है क्योंकि बाइनेंस में आने के बाद काफ़ी ज़्यादा हमें इसमें क्रेज देखने को मिलती है, खास करके जो एनएफटी प्रोजेक्ट होते हैं, गेमिंग प्रोजेक्ट होते हैं, उसमें और ज़्यादा क्रेज हमें देखने को मिलता है। 90 डेज का लो एंड हाई आप यहाँ पे देखोगे तो ये लगभग 0.08 का यहाँ पे हाई बना चुकी है। और सर्कुलेटिंग सप्लाई आप यहाँ पे देखोगे तो मैक्सिमम सप्लाई 92 बिलियन का है, तो सप्लाई काफ़ी ज़्यादा है। तो मैं समझता हूँ कि थोड़ा सा परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल सकता है और कुछ अच्छी परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल सकती है। बट मैं इससे ज़्यादा PLA को परफॉर्म PLA को सजेस्ट करूँगा कि वो काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल है, तो उसकी प्राइस में आप यहाँ पे नज़र रख सकते हो। इसमें भी कुछ अच्छी परफॉर्मेंस हो सकती है, बट PLA इससे ज़्यादा बेटर है, तो आप उसके प्राइस पर नज़र रख सकते हो। तीन डॉलर तक में बाई कर सकते हो और होल्ड कर जाना। मेरे ख्याल से आपको ये करीब 7 से 8 डॉलर तक में भी देखने को मिल सकते हैं। अगर आप यहाँ पे लगभग से लगभग 2-3 वीक का यहाँ पे वेट करते हो, हो सकता है इससे पहले भी आपको देखने को ये मिल जाए। बाइनेंस के लिस्टिंग टाइम पे अगर हम बात करें ट्रेड करने के लिए, तो उस समय प्राइस में काफ़ी ज़्यादा हाइप बनती है, तो हो सकता है कि वहाँ पे आप एक हाई प्राइस में लेके फंस जाओ। तो मेरे ख्याल से थोड़ा सा कम प्राइस में ही आपको बाय करना है। जो अभी अभी फ़िलहाल प्राइस चल रही है उस प्राइस से अगर 10-20% का डाउन पे आपको देखने को मिलता है तो आप बाय कर सकते हो। और अगर अभी इसी करंट प्राइस में आप बाय करना चाहते हो तो अगर आप वेट कर सकते हो, हो सकता है कि इस करंट प्राइस में तक ना पहुंचे, मार्केट में कुछ नेगेटिविटी बने, बिटकॉइन का प्राइस डाउन हो, तो इस सिचुएशन पे हो सकता है कि थोड़ा सा ये आपको डाउन देखने को मिले। बट मेरे ख्याल से जो दोनों भी टोकन है, दोनों का करंट प्राइस में अगर कुछ टाइम तक आप वेट कर सकते हो, 2 सप्ताह 3 सप्ताह, तो करंट प्राइस में भी आप यहाँ पे बाय कर सकते हो। चांसेस बनेगा कि अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ से बुक हो जाए।
तो उम्मीद दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अभी तक आपने Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिलेगी। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।